जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम बात करने वाले हैं जब हर बात पर आपका विरोधाभास होने लगे, आपके विरोधियों की संख्या बढ़ जाए, या यूं कहें जहाँ पर भी जिस सभा में महफिल में आप बैठते हैं बस आपका ही विरोध होता हो, आपका ऑफिस हो, कहीं पर वैसा होने लगे तो बड़े अलौकिक दो चमत्कारिक मंत्र बता रहे हैं जिन्हें आप जानते भी हैं, लेकिन एक बार उन्हें करके देखेंगे आपको आनंद आ जाएगा। कई बार आपके बच्चे कहते हैं मम्मी मेरा बड़ा विरोध होता है, मेरे सब एंटी हो जाते हैं। कई बार आपके हस्बैंड कहते हैं, कई बार वाइफ कहती हैं मेरा बड़ा सब विरोध करते हैं परिवार में या कहीं भी। तो बड़ा अच्छा मंत्र हम आपको आज देने वाले हैं, सुंदर तरीके से उसे सुनिएगा, नोट करिएगा। आइए पहले आज का हम पंचांग देखें। 8 मई सन 2023 दिन सोमवार, संवत 2080, ज्येष्ठ मास, कृष्ण पक्ष, तिथि तृतीया, नक्षत्र ज्येष्ठा। आज जन्म जातक गणमूल नक्षत्र की श्रेणी में होंगे और जो ज्येष्ठा नक्षत्र है वो शाम के सात बजकर के ग्यारह मिनट तक है। राहु काल आज का साढ़े सात से नौ रहेगा। दिशाशूल पूर्व दिशा। अब देखिए, कई बार हमारी सोसाइटी में, परिवार में या कहीं फ्रेंड सर्कल में, स्कूल में, कॉलेज में, अपने ऑफिस में, अपने उद्योग स्थल में, व्यापार में, दुकान में हमारा विरोध होने लगता है। हम लोगों को खटकने लगते हैं। एक आंख हम लोगों को सुहाते नहीं है, भाते नहीं है। सब लोग हंस रहे हैं, बोल रहे हैं, और जैसे ही हम पहुँचे एक अजीब सी दृष्टि हमारे प्रति हो जाती है, व्यंग्यात्मक रूप हमारे ऊपर लोग ताने फबने लगते हैं, कसरे लगते हैं। हमें लगता है कि हम कुछ कह भी नहीं रहे, हमें लगता है कि हम सही भी हैं, हमें लगता है हम ईमानदारी से भी ऑफिस में वर्क कर रहे हैं, सारा काम कर रहे हैं, लेकिन हमारा विरोध क्यों हो रहा है? और हम किसी से कह भी नहीं सकते, और कहते हैं तो कोई हमारी सुनता नहीं है। हम बॉस से शिकायत करते हैं, सुनते नहीं हैं। हम घर में किसी से कहते हैं, हमारी कोई सुनवाई नहीं हो रही है, हमारा विरोध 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 हो रहा है। ऐसी स्थिति में अब हम क्या करें? बड़ा अच्छा उपाय है। ऐसी स्थिति में आप जाइए भक्त भगवती की शरण में, और भगवती की शरण में जाते ही आपका सारा काम बन जाएगा।
दो मंत्र आपको अनेकों बार बताए हैं, आप नोट कर लीजिए पहले, फिर आगे की बात करूंगा। पहला मंत्र ओम वश्यमुखी राजमुखी स्वाहा। सुना है ना पहले भी हमारे मुख से, दोबारा लिखें, ओम वश्यमुखी राजमुखी स्वाहा। गजब का मंत्र है, गजब का काम करता है। कुछ अच्छी चीजें बार बार बताई जाती हैं। और एक मंत्र हजारों बार बताया है, क्या? ओम ज्ञानी नामपि चेतांसी देवी भगवती ही सा बलादा कृष्ण मोहाय महामाया पृच्छति। चलिए आप लिख लीजिए, देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर दोनों मंत्र देख लीजिए। ओम वश्यमुखी राजमुखी स्वाहा। सेकंड मंत्र ओम ज्ञानी नाम अपि चेतांसी देवी भगवती ही सा बलादा कृष्ण मोहाय महामाया पृच्छति। दो मंत्र हैं। करना क्या है, इन दोनों मंत्रों को अपने दैनिक पूजन में एक एक माला करिए। पहले ज्ञानी नाम अपि, फिर वश्यमुखी, कोई सा भी आगे पीछे कर सकते हो, ऐसा भी कुछ नहीं है। दोनों मंत्र कुछ दिन पेपर से पढ़ने पड़ेंगे आपको, नए लोगों को, फिर याद हो जाएंगे। और ज्ञानी नाम अपि जो है ये दुर्गा सप्तश्लोकी का प्रथम मंत्र है। और जब ये मंत्र आपको याद हो जाए, आपको जहां लगता है कि मेरा इस स्थान पर विरोधाभास होता है, मेरा ये व्यक्ति विरोधाभास करता है, ये सभा, ये महफिल, ये लोग मेरा विरोधाभास करते हैं, जब आप उस स्थान पर के लिए चलें, ऑफिस के लिए या ऑफिस में, क्लास में, बच्चों के लिए भी बता रहा हूँ, स्टूडेंट्स के लिए, सबके लिए है ये, इन दोनों में से कोई भी एक मंत्र पढ़ना शुरू कर दें कुछ देर के लिए, कुछ देर एक, कुछ देर एक, कुछ देर एक, कुछ देर एक, जैसे ओम मणिमन, ओम वश्यमुखी राजमुखी स्वाहा, ओम वश्यमुखी राजमुखी स्वाहा, कुछ देर ज्ञानी नाम अपि चेतांसी देवी, ओम लगा भी सकते हैं नहीं भी, ज्ञानी नाम अपि चेतांसी देवी भगवती ही सा बलादा कृष्ण मोहाय महामाया पृच्छति। मनी मन हम क्या कर रहे हैं किसी को क्या पता, किसी का हम बुरा नहीं कर रहे हैं, हम भगवती से प्रार्थना कर रहे हैं। और इस मंत्र का अर्थ देखो कितना सुंदर है, ज्ञानी नाम अपि चेतांसी देवी भगवती ही सा बलादकृष्य मोहाय महामाया पृच्छति। ज्ञानी नाम अपि, ज्ञानियों के, महाज्ञानियों के चित्त को मोह के गर्त में भगवती डाल देती हैं। हे भगवती बलादा, फोर्सफुली, जबरन, हे भगवती आप बड़े से बड़े ज्ञानियों के, ध्यानियों के मन को बदल देती है, व्यक्ति के अनुकूल बना देती हैं। बलादाकर्ष, जबर जबरदस्ती, फोर्सफुली आप उनके मन में मोह पैदा कर देती हैं, मोह के गर्त में आप गिराती हैं। तो जितने भी ये मेरे विरोधी हैं उनके मन में है भगवती मेरे प्रति मोह पैदा करिए। मैं अपनी भाषा में बता रहा हूँ, अर्थ तो बहुत इस मंत्र के निकल सकते हैं। कहने का भाव कि जहां मैं पर मैं हूं, आपकी कृपा से सब मुझसे प्रेम करें, सब मुझसे मोह करें, सब मेरा मान सम्मान करें।
बहुत लोगों को ये भी रहता है मुझे यश की प्राप्ति नहीं होती, यश कामना की प्राप्ति नहीं होती, मेरा यश भंग होता रहता। ज्ञानी नाम अपनी चेतांसी देवी मंत्र पढ़िए आप। अरे दुर्गा सप्तशती अनुपम ग्रंथ है भारत का, ये भारत का एक धरोहर है। वास्तव में हमारा ऐसे ऐसे ग्रंथों को अग्नि के हवाले किया गया, आप पूछिएगा मत, है ना। तो इसलिए जो चीजें बच गई हैं वो अनुपम है। मार्कंडेय पुराण से दुर्गा सप्तशती ली गई है। इस मंत्र को आप पढ़ें और आपको चमत्कार न मिले तो बताइएगा। सात्विक मन से, सात्विक हृदय से, सात्विक कामना भावना से इन मंत्रों को पढ़िए। और कभी-कभी अष्टमी के दिन आसपास के किसी निकटतम मंदिर में या घर में भगवती को फल फूल, लाल फूल बड़े प्रिय हैं भगवती को, खुशबूदार बड़े फूल बड़े प्रिय हैं भगवती को। दुर्वा नहीं चढ़ाई जाती दुर्गा जी को, ध्यान रखना। खुशबूदार महकते हुए गुलाब के फूल हों, करवीर के पुष्प हों, भगवती को अर्पण करें। नारियल बहुत प्रिय है भगवती को अष्टमी के दिन नारियल चढ़ावें, धूप दीप देकर के भगवती का पूजन करते रहें और दो मंत्रों को पढ़ते रहें, जिनके साथ इस प्रकार का समस्या जो आज हमने बताई है ना आपको लाभ मिले तो आप बताइए, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। आइए साथ को समय हो चला आज की ध्यान साधना का, जुड़ते हैं भगवती जगदम्बा से।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरात् स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी बापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां। यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दाम समप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां।
सेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, जगदम्बा का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। माँ इंद्राक्षी, भगवती इंद्राक्षी जगदम्बा का एक रूप है। गायत्री के सहस्त्र नामों में से एक नाम माँ गायत्री का इंद्राक्षी भी है। भगवान सभी के ऊपर कृपा करते हैं यदि मन से उनको जपा जाता है, भजा जाता है। इसी श्रृंखला में आपके कष्टों के निवारण के लिए एक विशेष प्रकार का आयोजन इंद्राक्षी धाम की तरफ से होने जा रहा है 18 जून को। रविवार का दिन है, अमावस्या का बेला है, गंगा का तट है। ऐसा विशेष पूजन बहुत लोग शायद पहली बार करेंगे। मिट्टी के शिवलिंग, जिसे हम पार्थिव शिवलिंग कहते हैं, आपको कुछ भी घर से लाने की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ 5 बर्तन अपने साथ लाएं, 2 कटोरी बड़ी, एक गहरी परात जिसमें पानी समा सके 1-1.5 लीटर, एक लोटा 1 लीटर वाला करीब करीब, एक चम्मच और एक हो सके एक्स्ट्रा गिलास ले आए। आपके आसपास बेलपत्र लगे हों, खंडित ना हो, तो बेलपत्र भी आप अपने साथ उस दिन आसपास के लोग, जैसे मेरठ से, मुजफ्फरनगर से आसपास के लोग जो आ रहे हैं, वो बेलपत्र ला सकते हैं ताकि वहाँ एक दूसरे को आपके बेलपत्र बांटे जा सकें। बाकी हम लोग प्रयास करेंगे आपकी सभी सामग्री आपको वहीं पर दी जाएगी, ठीक है। तो आप आना चाहते हैं, कहाँ से आना चाहते हैं, कितने लोग आना चाहते हैं, आप अपना नाम नंबर लिखवा दीजिएगा, क्योंकि सीटें रिजर्व हैं, हॉल में बैठने की कैपेसिटी होती है, इसलिए 80-85% कैपेसिटी भर चुकी है, कहीं आपका नाम वंचित ना रह जाए। शीघ्र शीघ्र अपना नाम लिखवाएं। दूसरी बात, यह आयोजन सभी के लिए निःशुल्क है, किसी भी तरह की इसमें कोई चार्ज, कोई शुल्क नहीं है, ठीक है। आ, सुबह 10 बजे से लेकर के 2 बजे तक का ये आयोजन रहेगा। 2 बजे के करीब आरती हो जाएगी। भोजन प्रसाद की व्यवस्था भगवती की कृपा से आपके लिए वहीं पर की गई है। और सुबह आप टाइमली 10 बजे तक पहुंचने का पूरा पूरा प्रयास करें। किसी तरह रुकना ठहरने की व्यवस्था वहां पर नहीं है, ये ध्यान रखें। जो एक दिन पहले आने वाले लोग हैं वो वहीं पर अपना होटल वगैरह बुक करा लें, जहां से आपकी वापसी की ट्रेन या फ्लाइट जो भी है। दूसरी बात, बहुत लोग हैं कि हम शर्मा जी से मिलेंगे, अपनी कुंडली या हाथ की रेखाएं दिखा लेंगे, तो देखो भैया वो वहाँ पर सिस्टम नहीं रहेगा। वहाँ केवल पूजन के लिए आप आ रहे हैं, अच्छे से मन बना करके आइए। बहुत लोग गुरुदीक्षा ले भी लेना भी चाहते हैं, तो गुरुदीक्षा का भी वहाँ पर हम एक प्रोसीजर करने वाले हैं, उसकी जानकारी आपको वो वहीं पर दी जाएगी। बस अच्छे मन से आइए, श्रद्धा भरे मन से आइए, ताकि इस बार आपकी ये पूजा भगवान शिव शंभु स्वीकार करें। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
तो आपका मैं रेगुलर मैं देखता हूँ साढ़े छः बजे का, यानी हवा निकाल के टाइम। तो आपने एक मंत्र बताया था, ओम वैशमुखी राजमुखी स्वाहा।
हाँ।
जी, मेरा ऑफिस में हमेशा कलकत्ता में जो होता है, कोई भी हो, बैक ऑफिस में कोई झमेला, खिटपिट, बॉस के साथ खिटपिट, इधर पार्टनर्स के साथ खिटपिट हमेशा लगा रहता था। कुछ भी हो जाए बात करो चिढ़ जाता था। ये रेगुलर मैं सुबह पूजा करने के बाद वहीं पे पूजा घर में ही बैठ के मैं इक्कीस बार आपने कहा था, मैं इक्कीस बार डेली जाप करता हूँ। अभी बहुत शांति से हूँ पंडित जी, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।